बूर्णिंग गाईज कैसे हो आप लोग तो गाईज आज है रिपब्लिक डे एपी रिपब्लिक डे टू यू तो गाईज आज हमारे कॉंस्टिटूशन को बने हो 72 यर्स हो गए है तो गाई सीजी को देखते हुए हमारी ये डूटी बनती है कि हम इसकी रिस्पेक्ट करें और इसको अच्छे से फॉलो करें तो आज रिपब्लिक डे के दि हम इंडियन आर्मी को हमाली तरफ से छोटा से ट्रिब्यूट देना चाहते है तो हम आज लोग इसी कुशी में कमांडो वोकाउट करेंगे तो मुझे पता है कि मैं उनके लावल का वोकाउट नहीं कर कि अज़े तो इसके मैं आपको रेप्स कमेंड करूंगा साथ साथ और तीन सेट में नेक्स्ट वरकाउट एक स्थोजिव पुशब इसमें आप लोगों को जब अपने आपकी बॉडी लिफ्ट करने तो पूरी जान से करनी है कि मैं आपको छे से साथ रेप्स रिकमेंड करूंगा तीन सेट में नेक्स्ट वरकाउट आचर पुशब इसमें आप लोगों को पुशब मानने लेफ्ट और राइट जोना साइड तो वाइज इसके मैं आपको तीन सेट रिकमेंड करूंगा बार रेपटिशन के तो अपने इसमें आपको नकल की शेफ पर पुशब पानने तो अपको नकल की शेफ पर पुशब पानने तो वाइज इस वर्काउट के भी मैं आप लोगों को कम से कम पांच से छे मिनिमम रिकमेंड करूंगा और तीन सेट में अग्ला वर्काउट है स्टैगर पुशब इसमें आप लोगों का अपना पहले राइट हैंड आगे रखने और लेफ्ट हैंड पीछे रखने और अग इसके आपको मैं दोगे सेट रिकमेंड करूंगा पांच बांच रेपिटिशिंग इसमें आप लोगों को पहले पुशब पानन उसके बाद लंबी सी जंप लेनी है आपको पांच रेपिटिशिंग रिकमेंड करूंगा थीन तीन सेट में अग्ला वोकाउट है क्रंच एंड जंप इसमें आपको पहले क्रंचीज मारने और इसके बाद एक ऊपर पूंथी जंप लेनी है जंपिंग स्कोर्ट इसमें आप लोगों को पहले स्कोर्ट की पूजिशन में ध्यान रखने है कि आप लोगों को शोल्डर से अपने गुटनों को आगे निकालना मीज बिल्कुल तो के अंदर रहींगी इस वरक आउट के आप लोग पांच चैट कर सकते हैं तीन रेपिटिशन के जिसमें आप लोगों पहले राइट और लेफ दोनों में तीन रेपिटिशन करने हैं अब लेट के रहेंगे अब लोगों को इस वरक आउट को एक्स्पोसिव नाना तो अब लुटनेटिव जंपिंग लंजिस भी कर सकते हैं वाइजिस वरक आउट के मैं आपको चार रेपिटिशन सी कमेंड करूंगा तीन सेट के अब लोगों को वेटिट प्लैंक जिसमें आप लोगों को वेट की जरूगरत पड़ेगी वाइज इस वरक आउट के आप लोग 30 सेटिंड के रेपिटिशन मार सकते दो बार यह ता हमारा आज का स्पेशल कमांडर वरक आउट तो गाइज ओप करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी और अकर वीडियो अच्छी लगिया तो लाइक करें अपने सभी दोस्तों में शेयर करें और मेरे को अगले वाक आउट के लिए कमेंड बॉक्स में रिकमेंड करें तो थैंक्यू गाइज आप सभी को एक बार फिर से हैपी रिपब्लिक देज और मैं चाहता हूँ कि आप सभी फिट रहे खूश रहे हल्दी रहे थैंक्यू गाइज ह आपी रिपब्लिक देज जाहिन जाब